Hello aspirants, welcome to competition Guru. आज के सेशन में मैं आपके लिए लेके आई हूँ एब्सोल्यूट इनकम हाइपोथेसिस, जो कि आपके कंजम्पशन फंक्शंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जब आप एग्रीगेट डिमांड को पढ़ते हैं, एग्रीगेट डिमांड का कॉन्सेप्ट करते हुए आपका क्या फॉर्मेशन आता है, आपको आता है AD equal to C plus I plus G plus X minus M। आपको हर कंपोनेंट को सेपरेटली डिटेल में पढ़ना पड़ता है। तो पहला जो कंपोनेंट आता है आपका, that is consumption. तो हमें कंजम्पशन से रिलेटेड सारे हाइपोथेसिस को पढ़ना पड़ता है सेपरेटली। इसमें आपके तरह तरह के हाइपोथेसिस आते हैं, जैसे absolute income hypothesis, relative income hypothesis, इसके अलावा permanent income hypothesis, life cycle आपका थ्योरी आता है मोडिग्लानी की, उसके अलावा आपका रैंडम वॉक मॉडल आता है। तो आपकी कंजम्पशन की बड़ी सारी थ्योरीज आती हैं, लेकिन फर्स्ट थ्योरी जो आपकी आई है, जो डेवलप हुई है, वो है आपकी absolute income hypothesis, which is nothing but your consumption का थ्योरी, राइट। तो ये आपका किसने दिया है सबसे पहले तो, so this was basically provided by Keynes. जैसे कि आपको पता है ये आपका कीन्स ने प्रोवाइड करा है, ये कीन्स की थ्योरी है। तो इस थ्योरी का हम बेसिकली इसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे कि इस थ्योरी में क्या है और आपको क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या रेलेवेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और साथ में हम उसकी डिटेल्ड एनालिसिस को भी करेंगे, right. So let's start with our topic. तो सबसे पहले देखिए, हमारा जो आज का फोकस है वो है आपके एब्सोल्यूट इनकम हाइपोथेसिस। सबसे पहले तो है क्या, तो एब्सोल्यूट इनकम हाइपोथेसिस पहले तो दिया किसने, कीन्स ने दिया है। कब दिया है उन्होंने, ये 1936 में दिया है अपनी बुक में, जिसका नाम है general theory of employment interest and money. तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट बुक है, नाम भी बुक का और साल भी। तो यहाँ पे कीन्स का अगर आप एग्रीगेट डिमांड का फंक्शन याद करें अपना, तो आपको पता है कि एग्रीगेट डिमांड जो है वो टू सेक्टर में C plus I होती है, राइट। ये आपने करा होगा, आपको आइडिया होगा कि AD is equal to C plus I होता है, जिसमें I जो है वो ऑटोनमस माना गया है। ऑटोनमस मतलब it is independent of level of income. तो I जो है वो इनकम के बदलने से नहीं बदलेगा। इन्वेस्टमेंट जो है, जैसे सपोज आपने गाड़ी लेनी है, तो अगर आपने गाड़ी लेनी है क्योंकि आपकी ज़रूरत है, तो आप ये नहीं देखोगे कि आपके इनकम में लाई करता है कि नहीं करता। आप ये देखोगे कि लेनी है मुझे तो मुझे इनिशियल इन्वेस्टमेंट तो करनी पड़ेगी। अगर मुझे अपना टैक्सी का बिजनेस चलाना है तो भले ही मेरे पास इनकम ना हो, पर मुझे गाड़ी लेनी पड़ेगी, राइट। इनिशियल इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी विदाउट इनकम ऑल्सो। उसे हम कहते हैं ऑटोनमस इन्वेस्टमेंट, यानी वो वाली इन्वेस्टमेंट जो इनकम से इनकम पे डिपेंडेंट नहीं होती है, राइट। अब देखिए आपका कंजम्पशन, आपने अगर आपको याद हो, आप रिकॉल करो, आपने एक चीज पढ़ी थी जो कीन्स ने कहा था, consumption is a function of income, यानी कि आपकी जो इनकम है उससे डिटरमाइन होता है कि आप क्या कंज्यूम करेंगे और कितना कंज्यूम करोगे। तो कंजम्पशन जो भी है, जैसे सपोज करो अगर आपकी इनकम कम है तो आप खाने पीने का राशन जो है वो थोड़ा सस्ता लोगे, जैसे जैसे इनकम बढ़ती जाएगी थोड़े बेटर ब्रांड्स पे शिफ्ट करोगे, है ना। तो इनकम बढ़ेगी, कंजम्पशन भी इंक्रीज होती है, राइट। ऑब्वियसली सेम रेट पे नहीं होती, उस पर मैं बाद में आऊंगी, वो साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन है, वो हम करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए that consumption is a function of your income, वो आपकी इनकम पे डिपेंडेंट होता है, राइट। अब देखिए नेक्स्ट क्या मेन प्रॉपर्टीज है कीन्स के फंक्शन की। सबसे पहली प्रॉपर्टी देखिए जो बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है वो ये है कि आपका जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है that is a function of your current disposable income. तो कुछ नए वर्ड्स दिख गए हमें, क्या क्या वर्ड्स दिखे नए? रियल, यानी कि आपका रियल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर आपकी रियल इनकम पे डिपेंडेंट होगा। रियल क्या होता है? रियल जब भी न वर्ड आता है, रियल का मतलब है in terms of goods and services, यानी कि आप सपोज करो आपके पास 100 रुपए हैं, पहले 100 रुपए में आप एक चॉकलेट ले रहे थे, अब वो वाली चॉकलेट जो 100 रुपीज की है वो 50 की हो गई, अब आप दो ले रहे हो। तो भले ही आपकी मनी इनकम सेम रही लेकिन आपकी रियल इनकम बढ़ गई, क्योंकि पहले आप सिर्फ एक चॉकलेट ले पा रहे थे, अब आप दो ले पा रहे हो, तो रियल इनकम आपकी इंक्रीज हो गई। समझ में आया? तो आपका जो रियल कंजम्पशन है वो किस पे डिपेंड करता है? आपके रियल करंट डिस्पोजेबल इनकम पे। डिस्पोजेबल का क्या मतलब होता है? डिस्पोजेबल का मतलब वो वाली इनकम जिसपे टैक्स लग चुका है, वाइट मनी जिसको कहते हैं, ठीक है। तो वाइट मनी वो वाला पैसा जिसपे टैक्स आपका जो है वो लग चुका है। I hope कि ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखिए, theory is treated as a short run theory. जब भी हम कीन्स की बात करते हैं, याद रखिए कीन्स के फंक्शंस हमेशा शॉर्ट रन के फंक्शंस माने गए हैं, यानी कि जो भी आप कीन्स की स्टडी करेंगे उसमें हमेशा वो शॉर्ट रन एनालिसिस रहती है, छोटे टाइम पीरियड की स्टडीज है, लॉन्ग टाइम पीरियड की नहीं। So it's a short term analysis. Next देखिए, theory is treated as a short run theory, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। अब आइए थोड़ा सा रिकॉल करेंगे कंजम्पशन फंक्शन को, तब इस पर्सपेक्टिव पे आप आएंगे, राइट। तो ये वाला जो आपका पॉइंट है ये मैं आपको बाद में समझाऊंगी, जब हम इसको पढ़ लेंगे उसके बाद दोबारा इस पॉइंट पे मैं आपके आऊंगी। MPC declines as your income increases. जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे MPC decline करेगा। लेकिन MPC है क्या, आपकी कंजम्पशन क्या है, ये सब कुछ हमने अब करना है। तो देखिए आपका जो कंजम्पशन फंक्शन है that is C is equal to A plus B Y. In this particular case आपका A क्या है, it is your autonomous consumption. ये वो वाली कंजम्पशन होती है जो डिपेंड नहीं करती है आपकी इनकम पे। अगर आपकी इनकम जीरो होगी तो क्या आप कुछ भी नहीं खाओगे, ऐसा तो नहीं हो सकता। कपड़े चाहिए, खाना चाहिए, घर चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, इंटरनेट चाहिए, ये वो चीज़ें हैं जो अगर इनकम नहीं भी होगी तो भी हमें चाहिए, राइट। अगर जॉब चली जाए तो कहाँ से खाएंगे, कहाँ से लाएंगे कंजम्पशन के लिए पैसा, डिससेव करेंगे, पहले की सेविंग्स को यूज करेंगे, यही मतलब है। तो ए क्या होता है? A is your autonomous consumption. ये वो कंजम्पशन है जो इनकम लेवल पे डिपेंडेंट नहीं होती है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ये वाला पोर्शन वो है, ये देखिए अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो आपकी कंजम्पशन कर्व यहाँ से शुरू हो रही है, जीरो से नहीं, जहाँ पे इनकम जीरो है वहां से शुरू नहीं हो रही है, ऊपर से शुरू हो रही है। तो ये पूरा पोर्शन क्या है आपका? Autonomous consumption. तो ऑटोनोमस कंजम्पशन है आपकी ए। बी होता है आपका slope of your consumption curve, यानी जहां से कंजम्पशन कर्व शुरू हुई, यानी कि यहां से आपका इनकम ने आपकी कंजम्पशन को अफेक्ट करना शुरू कर दिया। तो जिस स्लोप से वो अफेक्ट हो रही है या उसकी जो शेप है वो क्यों ऐसी है, वो सब डिटरमाइन करता है आपका स्लोप। तो आपका जो स्लोप होता है आपकी कंजम्पशन कर्व का, उसे कहते हैं मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, यानी MPC। तो मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या होता है? It is additional consumption due to additional income. Suppose करिए आपके पास 500 रुपीज एक्स्ट्रा आ गए, तो उस 500 रुपीज में से आपने कितना खर्चा फॉर कंजम्पशन, कितने पैसों में आपने कुछ खाया, that is going to be your MPC, right? तो additional consumption from additional income is MPC. So this is equal to your Y, right? Sorry, this is आपका multiplied with Y. So C is equal to A plus B Y. ये होता है आपका कंजम्पशन फंक्शन। जब हम इसकी स्लोप की वैल्यू निकालते रहते हैं वो वैल्यू कांस्टेंट आती है, इसीलिए आपकी जो कर्व है वो लीनियर बनती है ऊपर को, ठीक है। तो ये तो आपका फंक्शन दिया था कीन्स ने, और इसी फंक्शन को उसने फर्दर जब मतलब स्टडी किया तब उसने ये बोला कि आपका जो MPC है उसकी जो वैल्यू आती है वो हमेशा 0 और 1 के बीच में रहती है, और एक्सट्रीम कंडीशंस में वो वैल्यू या तो 0 या 1 भी हो सकती है। एक्सट्रीम कंडीशंस में ऐसा भी पॉसिबल है। नेक्स्ट देखिए, MPC declines as income increases. ये है आपका साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन। अगर आपने पढ़ा होगा, कीन्स का लॉ है, कीन्स के थ्रू ये दिया गया है, इसको हम कहते हैं psychological law. Psychological law basically क्या कहता है, बड़ा सिंपल सा लॉ है, जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे कंजम्पशन भी बढ़ेगी, लेकिन सेम रेट पे नहीं। यानी कि आपकी इनकम आज 10,000 है, 10,000 में आप 8,000 का खाना पीना कर रहे हैं, कंज्यूम जो कर रहे हैं, 2,000 सेव कर रहे हो। जब आपकी इनकम 20,000 होगी तो भी आप 20, फिर आप 8,000 का तो नहीं खर्चा करोगे ना, थोड़ा ज्यादा अपना बढ़ा दोगे, लेकिन आप ये नहीं करोगे कि जैसे पहले सिर्फ 2,000 बच रहे थे तो अभी भी सिर्फ 2,000 ही बचेंगे। शायद अब आप 14,000 का खर्चा करो तो 6,000 बचाओगे, ठीक है। तो यानी कि जैसे जैसे इनकम बढ़ती है कंजम्पशन भी बढ़ती है, लेकिन सेम रेट पे नहीं। अगर इनकम 10,000 से बढ़ी है तो कंजम्पशन पहले अगर 8,000 थी तो इस बार ही जरूरी नहीं है कि 8,000, 6,000, 5,000 होगी, ठीक है। तो आपका साइकोलॉजिकल लॉ क्या कहता है कि आपका एमपीसी जो है वो डिक्लाइन करेगा जैसे जैसे आपकी इनकम जो है वो बढ़ेगी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका पॉइंट क्या है, आपका MPC is always less than APC। अब ये पॉइंट क्या कहता है, एमपीसी मैंने आपको कहा होता है delta C upon delta Y, change in consumption due to change in income is your MPC। लेकिन एपीसी क्या होता है, APC is C upon Y, यानी कि total consumption divided by total income. तो टोटल इनकम में से कितना कंज्यूम किया total, that is your APC, average propensity to consume, right. तो आपका जो एमपीसी और एपीसी है वो क्या है, MPC is delta C upon delta Y, APC is C upon Y। आपके कीन्स ने अपने एब्सोल्यूट इनकम हाइपोथेसिस में कहा कि एमपीसी हमेशा आपकी एपीसी से कम रहेगा। देखिए क्या लिखा है, एमपीसी हमेशा एपीसी से कम रहेगा, यानी कि जो आपका change in consumption upon change in income होगा वो हमेशा कम रहेगा आपके total consumption upon total income से, ये हमेशा कम रहेगा, ठीक है। क्योंकि शॉर्ट रन की बात कर रहे हो ना, शॉर्ट रन में इनकम में थोड़ा सा भी चेंज आता है तो कंजम्पशन भी बदलती है, लेकिन वो कभी आपकी टोटल कंजम्पशन और टोटल इनकम को सरपास नहीं कर पाएगी, हमेशा कम रह जाएगी आपकी एपीसी से, यानी एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम से। तो ये थी main propositions of your Keynes theory of absolute income hypothesis. अब ऑब्वियसली ये अच्छा हाइपोथेसिस है, थोड़ा रियल भी लग रहा है, राइट, लेकिन इसमें कुछ प्रॉब्लम्स थी। ऑब्वियसली बड़ी सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, हर थ्योरी में कुछ ना कुछ ड्रॉबैक्स आते हैं, क्रिटिसिज्म्स आते हैं, क्योंकि जब हम एक थ्योरी को पढ़ते हैं कोई ना कोई उसको बैठ के क्रिटिसाइज जरूर करता है, राइट। तो आप देखिए सबसे पहला drawback, Keynes theory is conjectural. सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि कंजेक्चुअल क्या होता है। तो कंजेक्चुअल का मतलब है ऐसी थ्योरी जो एम्पेरिकल इन्वेस्टिगेशन के बाद प्रूव नहीं हो पाई। एम्पेरिकल एविडेंस या एम्पेरिकल इन्वेस्टिगेशन क्या होता है? मैंने बोल दिया कि सप्लाई में प्राइस बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ती है, मैंने तो बोल दिया, लेकिन डेटा उठा के उसको टेस्ट करा गया और फिर प्रूफ किया गया कि जो मैंने बोला वो ठीक था कि नहीं था। यानी कि जब हम अपनी थ्योरीज को मैथमेटिकली प्रूव करते हैं, उस पर मैथमेटिकल एविडेंस लेके आते हैं, उसका मैथमेटिकल एविडेंस लेके आते हैं, तो उसको एम्पेरिकल टेस्टिंग बोला जाता है। जब कीन्स की थ्योरी को एम्पेरिकली टेस्ट किया, डेटा उठाया, ये थ्योरी प्रूव नहीं हो पाई। इस थ्योरी का प्रूफ जो है वो वैलिड रहा कुछ प्रोपोजिशंस के लिए, लेकिन कुछ प्रोपोजिशंस के लिए जो थ्योरी है वो फेल हो गई। तो कौन से प्रोपोजिशंस थे जो फेल हो गए? पहला प्रोपोजिशन जो फेल हुआ वो ये था कि एमपीसी हमेशा 0 और 1 के बीच में रहेगा, क्योंकि जब डेटा उठाया गया तो देखा गया कि ज़रूरी नहीं है कि एमपीसी की वैल्यू हमेशा 0 और 1 के बीच में लाए करे। डेटा में एमपीसी की वैल्यू फ्लक्चुएट बहुत ज़्यादा हुई, तो ये तो आपका डिस्प्रूव हो गया। नेक्स्ट चीज जो बोली गई, as income increases consumption also increases but at slow rate, यानी कि आपका जो साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन है वो भी आपका डिस्प्रूव हो गया with the help of empirical evidence. तो एम्पेरिकल एविडेंस ने उस चीज को भी डिस्प्रूव कर दिया था। अब एक इकोनॉमिस्ट आए जिनका नाम है कजनेट। कजनेट ने आपकी कीन्स की थ्योरी को लॉन्ग रन के लिए स्टडी किया, उसका लॉन्ग रन में एनालिसिस किया। यूएस का डेटा उन्होंने उठाया था, जैसे आप देख सकते हैं यूएस का डेटा 1869 से लेके 1929 तक उन्होंने लिया। तो 1869 से 1929 तो ऑब्वियसली लॉन्ग टर्म पीरियड है। लॉन्ग टर्म का डेटा जब उन्होंने उठाया तो उन्हें पता चला कि कीन्स की थ्योरी लॉन्ग रन में वैलिड नहीं है, क्योंकि कीन्स का कंजम्पशन फंक्शन जो है वो है A plus BY, लेकिन लॉन्ग रन में तो मिनिमम कंजम्पशन का कॉन्सेप्ट ही नहीं आता। क्यों? क्योंकि लॉन्ग रन में जब मैं बोलती हूँ 20 साल में तो ऐसा कोई आदमी होगा ही नहीं जो अर्न नहीं करेगा, जिसकी इनकम नहीं होगी, तो वो मिनिमम कंजम्पशन क्यों करेगा? 20 साल आप कितना डिससेव कर लोगे? 20 साल तक डिससेविंग नहीं हो सकती ना। तो बेसिकली आपका जो ये वाला कॉन्सेप्ट था ये डिस्प्रूव करके कजनेट ने अपनी थ्योरी देके कहा कि C is actually equal to BY, यानी कि लॉन्ग रन में आपकी ऑटोनॉमस कंजम्पशन जो है वो जीरो हो जाती है या हट जाती है, लॉन्ग रन में नहीं एग्जिस्ट करती, और लॉन्ग रन में क्या रह जाता है, सिर्फ आपका कंजम्पशन जो इनकम से इम्पैक्ट होता है। तो इस पर्टिकुलर केस में आपकी कंजम्पशन कर्व जो है वो इस तरह से ओरिजिन से स्टार्ट होती है, यानी कि जब आपकी इनकम जीरो होगी तो कंजम्पशन भी जीरो होगी, क्योंकि यहाँ पे कोई कांस्टेंट टर्म है ही नहीं। तो कजनेट ने इस तरह से आपकी कीन्स की थ्योरी को डिस्प्रूव किया। और एक और चीज़ जो उन्होंने कही वो ये थी कि एमपीसी जो है वो इक्वल होता है एपीसी के लॉन्ग रन में। यानी शॉर्ट रन में तो आपने ठीक कहा कि MPC is less than APC, लेकिन लॉन्ग रन में एमपीसी और एपीसी जो है वो इक्वल हो जाते हैं, उनकी वैल्यूज जो है वो सेम हो जाती है। यानी लॉन्ग रन में change in consumption upon change in income equal हो जाता है total consumption upon total income के। तो इन्होंने आपकी एब्सोल्यूट इनकम हाइपोथेसिस को एग्जैजरेट या एक्सटेंड किया फॉर लॉन्ग टर्म पीरियड और उसे एक बेटर मॉडल बनाया for the purpose of studying in a long time period with the help of empirical testing, empirical testing के साथ। तो इसके साथ आपका एब्सोल्यूट इनकम हाइपोथेसिस खत्म होता है। I hope कि आपको ये मॉडल समझ में आया हो। अगर आपको ये मॉडल पसंद आया है तो इसके बाद मैं आपके लिए और वीडियोस लेके आऊंगी जिसमें हम रिलेटिव इनकम हाइपोथेसिस एक्सेट्रा की बात भी करेंगे। सारे हाइपोथेसिस आपके एक एक करके हम स्टडी करेंगे। तो if you like this video please contact us and study with me. So thank you so much for watching. I hope you enjoyed it.